बिसमिल्ला इर्रह्मारहिंग, असलाम अलेकुम इलिएर्स, में हम इव इंगिनियरकार, मेरा तालुक से सोलर टैक्स स्लीशन से, सोलर टैक्स स्लीशन स्प्राइट करता है आपको रेजडेंशल, कमर्शल और अपिकल्चर सोलर स्लीशन देश्ट इसले हम अरफास सोलर आपसे शेयर करेंगे और यह आपको दिखाएंगे किस प्रिक करता है इसके आइस का बैटिपेकर आज की वीडियो इसी पर होने वाली वीडियो के शुरू से लेकर रेंट तक जबूर देखेगा, मैं हमीद करता हूं कि आप प्रोपर साथ वाट के इसकी बड़ी डिमांड आजी थी, क्लाइन टेंट से के एक साथ वाट की लाइट है जो पूरी रात का बैकप है तो उसको मदर नज़र रखते हैं हमने साथ वाट के अंदर इसको डिवाइन किया है और इसकी स्पेसिकेशिकेशन के बारे में बात कर लें तो सबसे पहले इसके अंदर लेडियों अ अप्रेट होती है और इसको कंट्रोल करने के लिए अंदर लगाया वा जो के बड़ी एफेक्टिवली बैट्री को चार्ज करता है हाइली एफिशेंट एंदर इसकी बात करें तो यह मर्पास ब्लैक और क्रीम करनर के थीम में आता है यह दो बेसी के उसके लावा यह अलमि पीचर इसके अंदर आटमेटिक ऑन उफ है बटन इस लिए रखा जाता है ताकि जब पहली तफ़ आप इसको लेकर जाएं तो बैटरी कंस्यूम ना हो जैसे अपने लगादे नहीं आपने स्पान कर देना उसकेस में यह पावर अप हो जाएगी और फिर यह सेंसर इसको ड और यह उसके जुम अबाइटाहिक आए है और दो तरह की जैसे कि आपके मुलों होंगे लाइट होती है वी ससे में इलाएटाहिक कंट्रोलर जी याप व्याल भी इसके लागाटिक के लावा जो इसका अवालन ना अफ्याटिक स्वें टील्टेंगा निम्हांटिक त्यूम तो यह अभी वैं आपको इसके पैनल लगा तो फीक है यह साठ वाट के इसका बैटरी है जो कि इसको चार्ज करता है लीथियू इसके अंदर बैटरी लीथियू और फॉस्वेट की बैटरी इसको माई प्रीड पर पहुंत है अभी रहातों विसको चलाके भी दिखाने है और इसके अगर कवरेरी की बात करें तो इसके पास हमने यह लैंड इसका यूज कि यह जो खिलाओ है वह पुरीबन साथ फिट है एफेक्टिव एरियस में 40 फिट है और 30 फिट राइट विट इसको 60 फिट का इसके फिट एड़िये यह यह लाइट को असानी कवर कर ठेकती है और यह कंप्लीट नाइट के बैककब के साथ है अटमेटिक अना फिट रहार जैसे शूरज बोड़ आटमेटिक लिए उना जाएगी और सुबह जैसे सूरज निकले गा तो यह फोफ हो जाएगी एक दिन पी जो चूरज की रोशन से यह एक प्लीडिक चार्ज हो जाएगी और इसका बेकफ जो ऐटी आरेके पेडरीन इसकी परफॉरमस है, तो बाकी जो इसकी प्राइस के बालब करेंके इसके आपको आपको पर तैस्ट रिम देढ़ दे दूंगा, जिसमें हम इसको लगाएं गे चैस्ट की और विपन 30 वी ईट्राइस की इपको इसकर इंटाएंग अब हमने इसको 30 से फिट के हाइड का पर इंस्टाल किया वह और अभी मगरिब का टाइम हो गया है और आप देख सकते हैं इसके रोशीं वेतरीन तरीके से जाए हो नीचे आ रही है कि इस फुट के फासले पर हमने इसको लगाया है वह आयट रहा है वह यहां पर दबल मनजिल और उसके पर शेड के पड़े लगए है वेतरीन यह रोशीं को वाइड कर लेगा है